तो दोस्तों, वाड़ योल, I hope you all be good, मेरा नाम है श्रेफ राहूल मार्गाम and welcome to my YouTube channel अगर आप मेरे चैनल में नहीं, प्लीज लाइक and subscribe to my YouTube channel ताकि जो भी informative वीडियो रहे, जो भी आने वाली future में, वो सबसे पहले आपको मेरे तो प्लीज लाइक and subscribe to my YouTube channel So, आज की जो topic है बहुत ही different है, कुछ लोगों को पता होगा, शायदा कई लोगों को नहीं पता होगा ठीक है, बहुत informative भी है और बहुत अच्छा भी topic है आज का तो आज हम जिस topic में बात करेंगे बहुत ही important topic है Topic यह है कि all day dining और fine dining में अंतर क्या होता है All day dining and fine dining में अंतर क्या होता है बहुत ही simple संतर है, बहुत ही reasonable जो knowledge मैं दे रहा हूँ, बहुत ही reasonable है अफकोस आप लोगों को समझना चाहिए कि मैं जो बता रहा हूँ ठीक है बहुत ही important है, all day dining and fine dining में अंतर क्या होता है तो बात करें सबसे पहले all day dining की तो जो all day dining होता है, वो especially होता है वहाँ पर तीनो टाइम का खाना में अंतर का खाना में अंतर का जासे नाम से ही पता जा रहा हूँ जिसमें से वहाँ पर breakfast भी होगा, वहाँ पर lunch भी होगा, वहाँ पर dinner भी होगा और दूसरी बात, as a compare to फ़ोगा, वहाँ पर price थोड़ा low होता है, ठीक है, प्राइस थोड़ा वहाँ पर low होता है, गेस्ट का gathering जाता होता है उस जगह में, ठीक है, complimentary सबसे ज्यादा all day dining में दिया जाता है, और वहाँ पर जो food होता है, वहाँ का जो food होता है, वहाँ का country wise food divide होता है,ठीक है ? Luca maan ke चलो इंडियन पूड बुफgypt दे दिया नहों ने वुछ साख्ये एक ही लगेगा लेकिन दो डिश मानखे चलो नहोंने इंडियन से दे दिया दो डिश भश्येप उड जीन चैनीश ओरिजिन से दे दिया दो डिश उन्होंने जैपनेस ओरीजिन से दे दिया, ठीक है, दो डिश उन्होंने यूरोप ओरीजिन से दे दिया, दो डिश उन्होंने अमरिकास से दे दिया, तो ऐसा करते करते करते, छोटे छोटे अमाउंट को मिला मिला कि अल डे डानिंग क्या होता है यह हर कंट्री को वह एक सिमिलर टाइम में ठीक है वह हर country के डिश को प्रेजेंट करते हैं वहाँ पर available करते हैं तो यह जो होता है वह होता है all day dining अब हम बात करते हैं दुसरी topic की वह है fine dining तो fine dining का मतलब क्या होता है वह specially उसी cuisine का होता है वह उसी country का होता है ठीक है उसको हम बोलते है fine dining तो यहां पर बहुत ही प्रोफेशनली शेफ को रखा जाता है जो उस कुजीन की ही हो ठीक है फाइन डैनिंग का मतलब क्या है जैसी कि मैं में काम करता हूं तो नहीं मैं कांड वाइन शाल के समय है तो यहां पर बहुत Sak년 के जो बहुंनाब शीड है तो आरा इंगे कुज कंडरी का कुजीन हो जिस भी कंड'. क्प43 उसमें हम्कुछ भी एक्सपेरिमंट नहीं कर सकते। इन उसमें कुछ भी narrative नहीं कर सकते जो course fine dining क्थैletumo ङौक्ट अब। लेकिन fine dining just opposite होता है जो चीज जैसी जाएगी वह वैसा ही जाएगा उसको change नहीं कर सकती fine dining की एक खासियत होता है ठीक है fine dining as compared to expensive होता है all day dining से ठीक है fine dining एसा होता है वहां पर सिर्फ एक ही cuisine को वहां पर सर्फ किया जाता है आप कई लोग ऐसे होते हैं जिनको घुम घुम के खाने का shop होता है जैसी के मानके चलो all day dining लगा हुआ है ठीक है all day dining लगा हुआ हुआ हर country के food वहां पर होता है तो ज्यादा तर जो गेस्ट होते हैं वो कहा जाते है आल डे डैनिंग में क्योंकि उनको एसियन भी मिल रहा है ठीक है उनको अमेरिकन भी मिल रहा है उनको यूरोपियन भी मिल रहा है तो हर कंट्री का उनको फूड मिल रहा है जो उनको पसंद आ रहा है वो अपने पसंद के नहीं किया जाता है तो यही होता है difference fin darning और all day darning मेंyr हमेशा जाएध रकति अल दे डान का थोड़ा जो सब्सक्राइध होता है वह थोड़ा क्या होता है तो फहोड़ा क्या होता होता है एस compared to fine Danny ठीख है और all day डानिंग में हम कुछ भी experience कर सकते लेकिन fine dining में ऐसा कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि fine dining जैसा जाता है वो ऐसा ही जायागा जो खाना जैसा बनता है वो ऐसा भी बने उसमें कुछ भी creativity नहीं कर सकते क्योंकि हम वहां के traditional डिश्ट को follow करते जो ट्रेडिशनल होता है उस country का हम उसी को ही रिप्रेजेंट करते हैं गेस्ट के सामें हम उसमें कुछ भी creativity नहीं कर सकते हैं ठीक है तो आज के टॉपिक में से वीधना ही बात करेंगे तो पता है आप लोगों को मैंने बताया नहीं है fine dining and all day dining में अत्र बहुत ही बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत इंपोर्टेंट है जो बीगिनर से जो होटल इंडस्ट्री जॉइन करना चाहते है इन फ्युच्यर उनके लिए बहुत इंपोर्टेंट रहेगा इन सारे चीजों को ठीक है तो यही एक छोटी सी बताने वाला था हर दिन आऊंगा हर दिन वीडियो डालूंगा कुछ ना कुछ नए टॉपिक में आप बात करेंगे आज के लिए सिर्फ इतना हैं सब्सक्राइब